नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
सीएम हेमंत ने ईडी को 20 जनवरी को सीएम आवास बुलाया, ईडी करेगी पूछताछ। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने ईडी के आठवें समन का जवाब दे दिया है। सोमवार दोपहर को मुख्यमंत्री सचिवालय के कर्मचारी पत्र लेकर ईडी कार्यालय पहुंचा। सूत्रों की माने तो उन्होंने पत्र के माध्यम से जांच एजेंसी को कहा है कि आप 20 जनवरी को सीएम हाउस आकर पूछताछ कर ले। हालांकि पत्र में लिखी गई पूरी बातों का आधिकारिक खुलासा नहीं हो पाया है। गौरतलब है कि ईडी ने जमीन घोटाला मामले में सीएम हेमंत को पत्र भेजकर अपना बयान दर्ज कराने को कहा था। बता दें कि ईडी ने सीएम हेमंत सोरेन को जमीन घोटाला मामले में आठ बार समन भेज चुका है, लेकिन सातवें समन तक मुख्यमंत्री ने ईडी कार्यालय में हाजिर होने से इनकार कर दिया था। सातवें समन को प्रवर्तन निदेशालय ने आखिरी समन करार दिया था। इसके लिए उन्होंने निर्धारित जगह और समय तय करने को कहा था, लेकिन हेमंत सोरेन ने समय सीमा खत्म होने के बाद अपना जवाब दिया था। वहीं ईडी ने 13 जनवरी को सीएम हेमंत सोरेन को पत्र भेजा था। इस पत्र को पीएमएलए की धारा 50 के तहत आठवां समन मानने को कहा था। पलामू चतरा की सीमा पर सुरक्षा बलों की टीएसपीसी उग्रवादियों से मुठभेड़। झारखंड के पलामू चतरा सीमावर्ती इलाके में तृतीय सम्मेलन प्रस्तुति कमेटी उग्रवादियों की मकर संक्रांति के दिन मुठभेड़ हो गई। चतरा जिले के कुंदा थाना क्षेत्र के जंगल में हुए मुठभेड़ में दोनों ओर से आधे घंटे तक जमकर फायरिंग हुई। पुलिस को भारी पड़ता देख उग्रवादी फायरिंग करते हुए जंगल में भाग गए। मुठभेड़ के बाद पुलिस ने इलाके को सील करके सर्च ऑपरेशन लॉन्च कर दिया है। साथ ही मुठभेड़ स्थल पर हुए नुकसान का आकलन भी किया जा रहा है। बता दें, पुलिस सूत्रों ने बताया है कि सुरक्षा बलों को कोई नुकसान नहीं हुआ है। किसी के हताहत होने की सूचना भी अभी तक नहीं है। बताया जा रहा है कि उग्रवादियों के पास कई सामान थे, जिसमें से कुछ वे अपने साथ लेकर चले गए, जबकि कुछ सामान छोड़कर उन्हें भागना पड़ा। पुलिस ने मुठभेड़ स्थल से राइफल समेत कई सामग्री भी बरामद की है। धोनी को मिला राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा समारोह का निमंत्रण। भारतीय क्रिकेट टीम के पूर्व कप्तान महेंद्र सिंह धोनी को अयोध्या में बनने वाले भगवान श्री राम के मंदिर के प्राण प्रतिष्ठा समारोह का निमंत्रण पत्र सोमवार को सौंपा गया। आरएसएस के झारखंड प्रांत सह कार्यवाहक धनंजय कुमार और भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश संगठन महामंत्री करमवीर सिंह ने धोनी के आवास पर जाकर उन्हें निमंत्रण पत्र दिया। इस मौके पर महेंद्र सिंह धोनी ने निमंत्रण के लिए राम मंदिर निर्माण ट्रस्ट और आयोजन समिति का आभार व्यक्त किया है। उन्होंने कहा कि भगवान राम हमारी आस्था के केंद्र बिंदु हैं। उनके मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा समारोह का निमंत्रण मिलना उनके लिए गर्व की बात है।
पीएम मोदी ने गुमला की शशि किरण से पूछा, सरकारी योजनाओं का लाभ मिल रहा कि नहीं? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 15 जनवरी को पीएम जनमन योजना के तहत पीएमएवाई ग्रामीण के एक लाख लाभार्थियों को पहली किस्त जारी कर दी है। इस दौरान उन्होंने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के ज़रिए आदिवासियों से बात भी की। मौके पर गुमला से श्रीमती शशि किरण ने उनसे बात की। उनके परिवार में सात लोग हैं। समूह से जुड़कर फोटो कॉपी मशीन, सिलाई मशीन खरीदकर और किसान से जुड़कर अपने परिवार और भरण पोषण कर रही है। उन्होंने बताया है कि जनमन योजना के तहत केसीसी लोन हो चुका है। प्रधानमंत्री आवास भी स्वीकृत हो चुका है। पीएम समूह योजना से जुड़कर गाँव की महिलाएँ दोना पत्तल बनाकर, अचार बनाकर आत्मनिर्भरता की राह पर चल रही हैं। इस मौके पर पीएम मोदी ने कहा कि गाँव में ज़मीन स्तर पर योजनाओं से लोगों को लाभान्वित होते देखा जा रहा है। झारखंड के सरकारी स्कूलों के बच्चों में मेडिकल स्टडीज़ का क्रेज अधिक। झारखंड के सरकारी हाई स्कूलों में पढ़ने वाले छात्र छात्राओं में इंजीनियरिंग से अधिक मेडिकल का क्रेज है। क्लेट में सबसे कम छात्रों ने दिलचस्पी दिखाई है। राज्य के बाईस हज़ार तीन सौ चौबीस छात्र छात्राओं ने आकांक्षा प्रवेश परीक्षा में मेडिकल की तैयारी के लिए आवेदन किया है। वहीं अठारह हज़ार चार सौ पचहत्तर छात्र छात्राओं की इच्छा इंजीनियरिंग करने की है। वहीं केवल मात्र अड़तीस सौ बीस आवेदन क्लेट के लिए मिले हैं। बता दें, झारखंड एकेडमिक काउंसिल की ओर से आकांक्षा प्रवेश परीक्षा का आयोजन किया जाता है। इस बार आकांक्षा प्रवेश परीक्षा तीन मार्च को आयोजित होगी। परीक्षा का आयोजन सभी चौबीस जिला के जिला मुख्यालय अवस्थित परीक्षा केंद्र में होगा। सभी जिलों से परीक्षा केंद्रों की रिपोर्ट मांगी गई है। 25 जनवरी से ऑनलाइन एडमिट कार्ड डाउनलोड होने लगेंगे। पलामू के लिए विशेषज्ञों की टीम तैयार करेगी आपदा प्रबंध प्लान। पलामू ज़िले के लिए आपदा प्रबंधन प्लान विशेषज्ञों की टीम तैयार करेगी। राज्य आपदा प्रबंधन प्राधिकरण से प्राप्त दिशा निर्देश के बाद में पलामू में विशेषज्ञों की टीम के माध्यम से प्लान तैयार करने की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। जिला प्रशासन की ओर से आपदा प्रबंधन के प्रयोजन के लिए सभी उपाय किए जा रहे हैं। कोरोना संक्रमण महामारी के दौरान राहत एवं बचाव कार्य का संचालन भी इसी प्लान के तहत हुआ था। पलामू के लोग सूखा और हीट वेव जैसी आपदाओं से दशकों से जूझते आ रहे हैं। इन सब के बीच हाल के वर्षों में सड़क दुर्घटना, पानी में डूबने, वज्रपात, अग्निकांड, सर्पदंश जैसी आपदा लोगों के सामने आई। इसके प्रभाव में आने से पिछले कुछ वर्षों में एक अनुमान के अनुसार 200 से अधिक लोगों की अकाल मौत हुई है। मृतकों में अधिकांश कामकाजी और नौजवान शामिल हैं। झारखंड में भाजपा ने शुरू किया दीवार लेखन अभियान। भाजपा ने राष्ट्रीय स्तर पर 15 जनवरी से दीवार लेखन अभियान शुरू किया है। नई दिल्ली में सोमवार को राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा ने इसका विधिवत शुभारंभ किया। झारखंड में प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी ने साहेबगंज में और रांची में प्रदेश संगठन महामंत्री करमवीर सिंह ने अभियान की शुरुआत की है। प्रदेश महामंत्री एवं सांसद आदित्य साहू, डॉक्टर प्रदीप वर्मा, बालमुकुंद सहाय भी दीवार लेखन अभियान में शामिल हुए।
अभियान के संचालन के लिए प्रदेश स्तरीय कमेटी के संयोजक सरोज सिंह बनाए गए हैं और सह संयोजक के रूप में अमित सिंह, सूरज चौरसिया और अमित साहू शामिल हैं। अभियान की जानकारी देते हुए सरोज सिंह ने बताया कि झारखंड के उनतीस हजार बूथों पर प्रदेश, जिला, मंडल, बूथ के कार्यकर्ताओं के साथ दीवार लेखन अभियान चलाया जाएगा। पंचायत सचिवालय स्वयं सेवक संघ का आज से फिर धरना प्रदर्शन। राज्य स्तरीय पंचायत सचिवालय स्वयं सेवक संघ अपनी पांच सूत्री मांगों को लेकर मंगलवार से फिर से अनिश्चितकालीन धरना प्रदर्शन शुरू करने जा रहा है। संघ के प्रदेश अध्यक्ष चंद्रदीप कुमार ने कहा है कि पंचायत सचिवालय स्वयं सेवक संघ जुलाई 2023 से राजभवन के पास अनिश्चितकालीन धरना प्रदर्शन कर रहा था। इसी बीच संघ का अनिश्चितकालीन धरना प्रदर्शन दो बार स्थगित हुआ है। एक बार झारखंड मुक्ति मोर्चा के केंद्रीय महासचिव विनोद कुमार पांडे से वार्ता के बाद और एक बार 8 जनवरी को मुख्यमंत्री के सचिव से वार्ता के बाद इसे स्थगित किया गया। इन वार्ताओं में संघ की पांच सूत्री मांगों पर कोई ठोस पहल नहीं की गई। इस वजह से फिर से पंचायत सचिवालय स्वयं सेवक 16 जनवरी से अनिश्चितकालीन धरना प्रदर्शन पर बैठने जा रहा है। हटिया इस्लामपुर ट्रेन का नामकुम टाटी सिलवे स्टेशन पर ठहराव शुरू। करीब चार साल बाद हटिया इस्लामपुर ट्रेन अठारह छह सौ चौबीस का नामकुम एवं टाटी सिलवे रेलवे स्टेशन पर ठहराव शुरू हुआ है। कोरोना के बढ़ते प्रभाव की वजह से रेलवे ने सभी ट्रेनें बंद की थी। सोमवार की शाम ट्रेन रांची से नामकुम सात बजकर अड़तालीस मिनट पर पहुंची। नामकुम एवं टाटी सिलवे रेलवे स्टेशन पर मुख्य अतिथि रांची सांसद संजय सेठ, खिजरी विधायक राजेश कच्छप, पूर्व विधायक राजकुमार पाहन, मंडल रेल प्रबंधक जे एस बिंद्रा ने हरी झंडी दिखाकर ट्रेन को रवाना किया। इसी क्रम में सांसद एवं अन्य अतिथि नामकुम स्टेशन से टाटी सिलवे स्टेशन तक पहुंचे। आदिवासी एकता महारैली 4 फरवरी को मोराबादी मैदान में 4 फरवरी 2024 को आदिवासी एकता महारैली आयोजित की गई है। इसे लेकर एक दिवसीय कार्यशाला का आयोजन संगम गार्डन में किया गया। इस बैठक में झारखंड के विभिन्न जिलों से आए आदिवासी मुद्दों के विशेषज्ञों, आंदोलनकारियों, विभिन्न आदिवासी संगठनों के प्रतिनिधियों ने भागीदारी निभाई है। इसमें भाजपा व आरएसएस की आदिवासी विरोधी नीतियां और आदिवासियों को आपस में लड़ाने के षड्यंत्र पर गंभीरतापूर्वक चर्चा की गई। यूनिफॉर्म सिविल कोड, वन संरक्षण अधिनियम 2023, प्राकृतिक पूजक आदिवासियों के लिए अलग सरना धर्म कोड, आदिवासी समुदाय की घटती जनसंख्या, आदिवासी जमीन की लूट खसोट, आदिवासियों के प्रदत्त संवैधानिक हक अधिकारों पर लगातार हमला, आदिवासी समुदाय के परंपरागत कानून, पांचवी अनुसूची, पेशा कानून, आदिवासी समुदाय की सामाजिकता एकता तोड़ने की साजिश, पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास की भूमि बैंक को रद्द करने जैसे गंभीर विषयों पर विमर्श हुआ है। अयोध्या के भव्य मंदिर की तर्ज पर साहेबगंज में छोटा राम मंदिर। केंद्रीय वन, पर्यावरण एवं जलवायु परिवर्तन व उपभोक्ता मामले के राज्य मंत्री अश्विनी चौबे ने संध्या छह बजे शहर के Bharatiya colony girls high school के निकट अयोध्या के तर्ज पर साहेबगंज में बनी 35 फीट चौड़ा व 25 फीट ऊंची राम मंदिर की कलाकृति का उद्घाटन दीप प्रज्वलित कर व नारियल फोड़कर किया।
उद्घाटन के बाद उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जो कहा वह पूरा हुआ। 22 जनवरी को अयोध्या में राम मंदिर का उद्घाटन हो रहा है। आप लोग रामलला का दर्शन करने जरूर आए। पूरा प्रांगण जय श्री राम के नारे से गूंज उठा। इधर मंदिर लोगों का आकर्षण का केंद्र बना है। मंदिर के अंदर मिट्टी का बना साढ़े चार फीट की राम, लक्ष्मण, सीता और बजरंगबली के रामलला के प्रतिमा को स्थापित किया गया। कामरेड महेंद्र सिंह के शहादत दिवस की पूर्व संध्या पर मशाल जुलूस। जननायक कामरेड महेंद्र सिंह का शहादत दिवस 16 जनवरी को है। इसकी तैयारी पूरी कर ली गई है। शहादत दिवस की पूर्व संध्या पर सोमवार को झारखंड के गिरिडीह जिले के बगोदर समेत अन्य क्षेत्रों में मशाल जुलूस निकाला गया। बगोदर बाजार जीटी रोड सिक्स लेन में अटका से लेकर गोपालडीह मोड़ गांव के मुख्य चौक चौराहों को लाल झंडे से पाट दिया गया। शहादत दिवस पर खम्बरा से श्रद्धांजलि कार्यक्रम की शुरुआत होगी। आपको बता दें कि पूर्व विधायक महेंद्र सिंह की हत्या 16 जनवरी 2005 को गिरिडीह जिले के सरिया थाना क्षेत्र के दुर्गी थवैया में एक चुनावी सभा के बाद कर दी गई थी। झारखंड के तीन लोगों की बिहार में हुई मॉब लिंचिंग। मकर संक्रांति के दिन बिहार में झारखंड के तीन लोगों की मॉब लिंचिंग हो गई है। लोगों ने लाठी डंडे से पीट पीट कर उन्हें मार डाला। मामूली बात पर एक दुकानदार से पलामू जिले के इन लोगों का विवाद हुआ और बात मारपीट तक आ गई। इसी बीच कार में सवार एक युवक ने पिस्टल निकालकर दुकानदार पर फायरिंग कर दी। दुकानदार झुक गया, गोली गांव के एक बुजुर्ग को लगी और उसकी मौत हो गई। इससे नाराज लोगों ने कार में सवार लोगों को बाहर निकालकर पीटना शुरू कर दिया। दो लोगों की घटनास्थल पर ही मौत हो गई। अपने साथियों को पीटता देख लड्डू शर्मा नामक शख्स भागकर पुआल की आड़ में छिप गया। बाद में लोगों ने उसे भी पुआल से निकालकर पीटना शुरू कर दिया। तब तक पुलिस वहां पहुंच गई। Cm Hemant को संजय सेठ ने लिखा पत्र, 22 जनवरी को झारखंड में हो राजकीय अवकाश। अयोध्या राम मंदिर को लेकर झारखंड में उल्लास है, माहौल राममय हो गया है। इसी बीच श्री राम लला की प्राण प्रतिष्ठा को लेकर रांची के सांसद संजय सेठ ने झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को पत्र लिखा है। मुख्यमंत्री को लिखे पत्र में सांसद ने कहा है कि 22 जनवरी को झारखंड सरकार को अवकाश घोषित करना चाहिए। इसके साथ ही उस दिन मांस मंदिरा की बिक्री पर प्रतिबंध लगाना चाहिए। अपने पत्र में संजय सेठ ने कहा है कि 22 जनवरी 2024 भारतीय इतिहास का वह दिन है जिसकी प्रतीक्षा सदियों से भारत का जनमानस कर रहा था। यह दिन इतने लंबे समय के संघर्ष, त्याग और तपस्या के बाद सौभाग्य के रूप में हम सबको मिला है। हम अपने आराध्य रामलला की पुनः प्रतिष्ठा अयोध्या धाम में कर रहे हैं। इस दिन को लेकर हमारा गौरव इसलिए भी बढ़ जाता है क्योंकि झारखंड से भगवान श्री राम का भी अनन्य प्रेम रहा है। भगवान राम के अन्य भक्त श्री हनुमान जी की जन्मस्थली भी झारखंड ही है।
बिहार के 16 साइबर ठग झारखंड से गिरफ्तार। झारखंड में साइबर अपराध के मामले बढ़ते जा रहे हैं। जामताड़ा, देवघर, गिरिडीह के बाद बोकारो का नाम भी इस कड़ी में जुड़ गया है। बोकारो के सेक्टर 12 से पुलिस ने साइबर अपराध के आरोप में 16 लोगों को गिरफ्तार किया है। पकड़े गए सभी आरोपी बिहार के रहने वाले हैं। उनके पास से SIM, coupon, card, customer detail आदि मिले हैं, जिनका इस्तेमाल ठगी के लिए किया जा रहा था। दरअसल सेक्टर 12 के थाना प्रभारी को लगातार कई दिनों से यह सूचना मिल रही थी कि बारी को ऑपरेटिव के आसपास किराए के घरों में रहकर कुछ बाहरी लोग साइबर ठगी को अंजाम दे रहे हैं। नाबालिग को अगवा कर कराई शादी। गिरिडीह के पीराटार प्रखंड के खुखरा थाना अंतर्गत एक गांव से एक नाबालिग का अपहरण कर तोपचांची थाना के गणेशपुर गांव में उसका विवाह रचाया गया। लड़की के पिता ने पुलिस व प्रशासन से शिकायत कर इंसाफ की गुहार की है। यह सूचना बाल विवाह मुक्त अभियान के वरिष्ठ सदस्य सुरेश कुमार शक्ति को मिली तो संस्था से संबंधित चांदनी मरांडी, उत्तम कुमार सिंह मदद के लिए गांव गए और आवेदन देकर खुखरा थाना में दिया गया। इसकी सूचना बीडीओ सह बाल निषेध पदाधिकारी चिरकी तथा बाल संरक्षण इकाई गिरिडीह बाल कल्याण समिति गिरिडीह को दी गई है। हेमंत सोरेन को होटवार जाने का समय आ गया। बाबूलाल मरांडी। भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष व पूर्व मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को होटवार जाने का समय आ गया है, इसलिए अब उनकी बातों पर विश्वास नहीं करें। वह मकर संक्रांति के अवसर पर गांधी चौक स्थित नगर परिषद मार्केट के बैंक्वेट हॉल में भाजपा के मिलन समारोह में कार्यकर्ताओं को संबोधित कर रहे थे। बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि हेमंत सोरेन अक्सर युवाओं को रोजगार देने की बात कहते हैं, नौकरी न देने पर बेरोजगारी भत्ता देने का आश्वासन देते हैं, लेकिन चार वर्ष बीत जाने के बाद भी न तो किसी को नौकरी दी और न ही बेरोजगारी भत्ता। अब डेढ़ माह में क्या देंगे? उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हमेशा जनता की भलाई व विकास के लिए काम कर रहे हैं। धनबाद में कल से दो दिन तक नहीं मिलेगा पानी। धनबाद में 17 और 18 जनवरी बुधवार व गुरुवार को शहर की साढ़े चार लाख की आबादी को पानी नहीं मिलेगा। लोगों को वैकल्पिक व्यवस्था अपनानी होगी। दरअसल पेयजल एवं स्वच्छता प्रमंडल संख्या एक ने जलापूर्ति बाधित रहने की सूचना जारी कर दी है। इसमें बताया गया है कि 16 जनवरी को मैथन के संजय चौक हनुमान मंदिर के पास सड़क चौड़ीकरण के कारण जलापूर्ति की मेन राइजिंग पाइपलाइन शिफ्ट किया जाएगा। इसी मेन राइजिंग पाइपलाइन से मैथन इंटेकवेल से Bhelatand Dhanbad water treatment plant में पानी पहुंचता है। पाइपलाइन शिफ्टिंग के कारण 17 व 18 को इंटेकवेल से जलापूर्ति रोकी जाएगी। दो दिनों तक शहर की साढ़े चार लाख की आबादी को पानी से वंचित होना पड़ेगा।
मकर संक्रांति पर बाबूलाल ने गंगा डुबकी लगाकर मंदिर में लगाई झाड़ू। झारखंड में मकर संक्रांति की धूम है। इस दौरान सभी ने विशेष तैयारी कर रखी है। लोग उत्साह से भरे हुए हैं। भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष और राज्य के पहले मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी भी उत्साह के रंग में रंगे नजर आए। बता दें, सुबह सुबह वह साहेबगंज में ओझा टोली घाट पर पहुँचे और आस्था की डुबकी लगाई। इस दौरान उन्होंने पूरे प्रदेशवासियों के कल्याण की कामना की है। मकर संक्रांति के पावन अवसर पर साहेबगंज में पवित्र गंगा तट पर स्नान कर समस्त प्रदेशवासियों के कल्याण की कामना की। इसके बाद वह वहां स्थित शिव मंदिर में दर्शन के लिए पहुँचे। बाबूलाल मरांडी के साथ भाजपा जिला अध्यक्ष भी उपस्थित थे। जमशेदपुर में निकाली गई भगवान राम की शोभा यात्रा। जमशेदपुर के मानगो में बीजेपी नेता अभय सिंह के नेतृत्व में राजस्थान धर्मशाला से भगवान राम की शोभा यात्रा निकाली गई। इस दौरान राम भक्तों का जनसैलाब नजर आया। यात्रा राजस्थान धर्मशाला मानगो से शुरू होकर बबुआ सिंह अखाड़ा बजरंग बली मंदिर तक निकाली गई, जिसमें राम भक्तों का उत्साह और उल्लास देखने को मिला। बच्चे, बूढ़े, महिलाएं, पुरुष सब भगवान राम की भक्ति में झूमते नजर आए। ढोल नगाड़ों के साथ लाइट और झांकी ने चार चाँद लगाने का काम किया। ओबीसी किसानों को भी मिले आरक्षण का लाभ। ओबीसी किसानों को भी आरक्षण का लाभ मिलना चाहिए। अन्य राज्य में संविधान के अनुसार 27 प्रतिशत आरक्षण का लाभ दिया जा रहा है, लेकिन झारखंड में 14 प्रतिशत लाभ मिल रहा है। इसे तत्काल बढ़ाकर 27 प्रतिशत करना होगा और जनगणना के बाद आबादी के अनुसार बावन प्रतिशत आरक्षण देना होगा। उक्त बातें पिछड़ा वर्ग ओबीसी एकता एवं अधिकार मंच के संयोजक मंडल ने सोमवार को कही। मंच के संयोजक मंडल में ब्रह्मदेव प्रसाद, रामदास साहू, युगल पाल, असरफी चंद्रवंशी एवं अजय वर्मा संयुक्त रूप से डाल्टनगंज में पत्रकारों को संबोधित किया है। आदिवासी सेवरी की वजह से राजकुमार से मर्यादा पुरुषोत्तम बने श्री राम। रामलला की प्राण प्रतिष्ठा की तैयारी लगभग पूरी हो चुकी है। पीएम मोदी इस समारोह के मुख्य यजमान हैं। वहीं पीएम मोदी इस समय कठोर उपवास पर भी हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 15 जनवरी को पीएमएवाई के एक लाख लाभार्थियों को बड़ी सौगात दी है। पीएम मोदी ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से पीएम जनमन के तहत पीएमएवाई जी के एक लाख लाभार्थियों को पहली किस्त जारी की। इस दौरान उन्होंने लाभार्थियों को संबोधित करते हुए भगवान राम और माता सबरी का जिक्र किया। उन्होंने कहा, कुछ दिनों बाद 22 जनवरी को भगवान राम भी हमें अपने भव्य मंदिर में दर्शन देंगे और मेरा सौभाग्य है कि मुझे अयोध्या में राम मंदिर के प्राण प्रतिष्ठा समारोह में आमंत्रित किया गया है।
अंतर्राष्ट्रीय एथलीट शांति मुक्ति बारला की सड़क दुर्घटना में मौत। सोमवार की सुबह दिल दहला देने वाली खबर लेकर आई, जब अंतर्राष्ट्रीय मास्टर एथलीट शांति मुक्ति बारला की सड़क दुर्घटना में दर्दनाक मौत हो गई। शांति बारला एक दिन पहले ही जेआरडी टाटा स्पोर्ट कॉम्प्लेक्स में आयोजित झारखंड राज्य मास्टर्स एथलेटिक्स चैंपियनशिप की 100 मीटर स्पर्धा में स्वर्ण जीता था। शांति सोमवार की अहले सुबह मित्र सीमा कुमारी के साथ अपने घर गुमला जा रही थी, तभी तमा थाना क्षेत्र के जोजोडीह गांव के पास वह हादसे का शिकार हो गई। विकास के लिए चल रही पीएम जनमन योजना। केंद्रीय मंत्री प्रधानमंत्री जनजाति न्याय महाअभियान पीएम जनमन के तहत सोमवार को अड़की प्रखंड में कार्यक्रम का आयोजन किया गया, जहां लाभार्थियों के साथ केंद्रीय खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्री पशुपति कुमार पारस ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को ऑनलाइन एलईडी स्क्रीन पर सुना। देश भर में यह कार्यक्रम सौ स्थानों पर आयोजित की गई थी, जिसमें एक अड़की भी शामिल था। मौके पर केंद्रीय मंत्री पशुपति कुमार पारस ने कहा है कि देश की 140 करोड़ आबादी में 80 से 85 प्रतिशत लोग गरीब आदिवासी परिवार से आते हैं। उन्होंने कहा है कि आज़ादी के बाद से अब तक देश को दर्जनों प्रधानमंत्री मिले, लेकिन नरेंद्र मोदी देश के पहले प्रधानमंत्री हैं जिन्होंने गरीबों के साथ सामाजिक, आर्थिक व शैक्षणिक दृष्टिकोण से पिछड़े लोग जिनकी कोई पूछ नहीं थी, उन्हें समाज के मुख्य धारा से जोड़ने का काम किया है। धन्यवाद।
यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.